नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे शुक्रदेव दूसरे अगर भाव में होंगे, शुक्रदेव दूसरे भाव से अगर वास्ता रख लेते हैं, दूसरे भाव में अगर स्थित है तो आपको जिंदगी के अंदर कैसे परिणाम देखने को मिलेंगे, यहां पे बैठ के वो अपने कैसे रिजल्ट देंगे। तो दोस्तों शुक्रदेव सभी लगन के अंदर आपको बता रहा हूं कि शुक्रदेव यहां पे कैसे फल देंगे। तो देखिए, शुक्रदेव जो कि वर्तमान में कलयुग में सबसे महत्वपूर्ण ग्रह, जो कि तमाम भौतिक सुख के कारण है, जैसे मकान, वाहन, संपत्ति, पैतृक संपत्ति, भूमि और वैवाहिक जीवन। शुक्रदेव दूसरे भाव में बैठ गए और जो दूसरा भाव होता है इससे धन का, कुटुंब का, परिवार का, वाणी का, आर्थिक स्थिति का पता चलता है। साथ में शुक्रदेव बैठ के दूसरे भाव के तो रिजल्ट देंगे, उनकी दृष्टि गई आठवें भाव में, तो अगर शुक्रदेव यहां पे बैठे तो आठवें भाव को भी प्रभावित करेंगे। तो आठवें भाव से हम क्या देखते हैं, क्योंकि उनकी सातवीं दृष्टि गई, शुक्रदेव जहां बैठे हैं वहां के फल देंगे, जहां दृष्टि डाली सातवीं वहां के फल देंगे। तो सातवां भाव मृत्यु का, आयु, दुर्घटना, बीमारी, संघर्ष, जिंदगी के अंदर हानि, अपमान, ससुराल पक्ष यहां से देखा जाता है, गुप्त ज्ञान और गहरी खोज का भी यहां से पता चलता है। तो शुक्रदेव अगर अच्छे तो दोनों भाव से रिलेटेड आपको अच्छे फल मिलेंगे और खराब तो दोनों भाव से रिलेटेड आपको खराब फल मिलेंगे। अब आप कैसे पता करेंगे कि शुक्रदेव यहाँ पे अच्छे हैं तो वो अच्छे फल देंगे या वो बेकार फल देंगे, ये मैं आपको बताने जा रहा हूं। कुंडली के अंदर वो कारक है, कारक का मतलब सकारात्मक फल देने वाले हैं तो आपको अच्छे फल मिलेंगे, और नकारात्मक फल देंगे अगर वो मारक है तो। अब ये कैसा पता लगाए वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखिए, अगर आपकी लगन वृषभ लगन, मिथुन लगन, कर्क लगन, कन्या लगन, तुला लगन, मकर लगन और कुंभ लगन की आपकी लगन है तो आपको जिंदगी के अंदर सर्वश्रेष्ठ रिजल्ट मिलेंगे। फिर यहाँ पे शुक्रदेव कारक हो जाएंगे। अब ये कैसे पता चलेगा? अगर लगन में दो लिखा है, लगन में तीन लिखा है, लगन में छह लिखा है, लगन में सात लिखा है, लगन में दस लिखा है, लगन में ग्यारह लिखा है, इन सभी लगनों के अंदर शुक्रदेव अपना बहुत अच्छा प्रभाव देते हैं। फिर वो कारक हो जाएंगे आपको धन से रिलेटेड, कुटुंब से रिलेटेड। साथ ही साथ शुक्रदेव यहां पे बैठ के जातक को धन कमाने के बाद तमाम सुख दिलवा देंगे। मकान, वाहन, धन अर्जित करा के जिंदगी में जातक तमाम सुख प्राप्त करने वाला होगा। जातक की वाणी बहुत अच्छी होगी, अपनी वाणी से काम निकाल लेने वाला होगा। साथ में उनकी दृष्टि गई आठवें भाव पे, तो जातक की आयु बहुत अच्छी होगी, जातक की आयु बहुत अच्छी होगी। ससुराल पक्ष से जातक को फायदा होगा, गहरी खोज करने वाला होगा, जातक को गुप्त ज्ञान में भी अच्छी सफलता मिलेगी।
कब? अगर लगन पहले भाव के अंदर दो, तीन, छह, सात, दस, ग्यारह लिखा है, यानी तुला लगन है, मिथुन लगन है, कन्या लगन है, माफ कीजिए वृषभ लगन है, मिथुन लगन है, कन्या लगन है, तुला लगन है और मकर लगन है, कुंभ लगन है, तो जातक को बहुत अच्छा फल मिलेगा। जातक को बहुत अच्छा सर्वश्रेष्ठ फल प्राप्त करने वाला होगा। खासतौर से अगर यहाँ पे 11 लिखा है तो बहुत अच्छा प्रभाव देंगे, क्योंकि यहाँ पे 12 लिखा होगा और शुक्र यहाँ पे ऊंच के हो जाएंगे। तो शुक्र की दशा अंतर्दशा में जातक धनवान तो होगा ही होगा, बल्कि जिंदगी के अंदर तमाम सुख प्राप्त करने वाला होगा। जातक की वाणी बहुत प्रभावशाली होगी। इसी के विपरीत बाकी की जितनी भी लगन बची, जैसे कि अगर यहाँ पे एक, पांच, आठ, नौ, बारह ये लगन बचती है तो इसमें शुक्रदेव अपना अच्छा फल नहीं देंगे। शुक्रदेव अपना बहुत अच्छा फल नहीं देंगे, खासतौर से अगर यहाँ पे लगन में पांच लिखा है तो, क्योंकि अगर यहाँ पे लगन में पांच लिखा होगा तो दूसरे भाव में छह होगा, तो शुक्रदेव यहाँ पे नीच के हो जाएंगे। जातक को धन का अभाव होगा, जातक की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं होगी। शुक्र की दशा अंतर्दशा के अंदर कुटुंब के साथ लड़ाई झगड़े, अपनी वाणी से काम निकाल लेने वाला, जातक की तबीयत खराब, बीमारी पर कौन सी, क्योंकि शुक्र जो होते हैं इंटरनल डिसीज के कारक होते हैं, गुप्त बीमारियों के कारक होते हैं, तो जातक को बीमारियां हो जाएंगी। ससुराल पक्ष से जातक को दिक्कत, हानि, एक बाधा खत्म नहीं होगी दूसरी बाधा शुरू हो जाएगी शुक्र की दशा अंतर्दशा के अंदर। जातक को संघर्ष देखना पड़ेगा शुक्र की दशा अंतर्दशा के अंदर। जातक को मकान वाहन बनाने में दिक्कत होगी। शुक्रदेव वैवाहिक जीवन के भी कारक माने जाते हैं, तो थोड़ा वैवाहिक जीवन में भी जातक का मतभेद होगा। तो शुक्रदेव अगर यहाँ पे बलवान है, डिग्री जरूर देख लीजिएगा, अगर शुक्रदेव किशोरावस्था, पूर्ण किशोरावस्था में होंगे तो ही वो पूर्ण रूप से सकारात्मक या पूर्ण रूप से नकारात्मक फल आपको देंगे। अगर शुक्र यहाँ पे अच्छे हैं तो फिर तो बहुत ही अच्छा। अगर लगन जो मैंने बताई है जिनमें वो कारक होते हैं, इसी के विपरीत अगर एक, पांच, आठ, नौ, बारह, खासतौर से अगर पांच लिखा है तो जातक को यहाँ पे शुक्र को मजबूत करने के लिए शुक्र के बीज मंत्र पढ़ने चाहिए। शुक्र के बीज मंत्र करने चाहिए। अगर शुक्र का नीच भंग नहीं हो पा रहा है तो शुक्र के बीज मंत्र पढ़े। उस शुक्र का ओपल धरन, ओपल रतन या डायमंड रतन जिंदगी के अंदर कभी धारण न करें। तो दोस्तों मैंने आज आपको बताया दूसरे भाव के अंदर शुक्रदेव कैसा रिजल्ट देंगे सभी लगन के अंदर। वीडियो अच्छी होगी तो लगी होगी तो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।